हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोग को जानकारी देने वाला हूं mahtari vandana yojana के लिए आप लोग किस प्रकार से फॉर्म भर सकते हो, अपना पंजीयन करा सकते हो, रजिस्ट्रेशन करा सकते हो घर बैठे फोन के माध्यम से। बहुत सारे ऐसे व्यूवर हैं जिन्होंने कमेंट करके इसके बारे में पूछा है और साथ ही साथ दोस्तों मैं आप लोगों को ये भी जानकारी देने वाला हूँ mahtari vandana yojana के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, कौन-कौन पात्र हैं, कौन-कौन अपात्र हैं। अगर आप लोगों को इस योजना का लाभ चाहिए तो आप लोगों के पास में कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट दस्तावेज होना चाहिए, आयु सीमा क्या होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूं। अगर आप लोग अभी तक चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को अपना गूगल ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है फॉर्म कैसे डॉट कॉम। जी हाँ दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये ऑफिशियल वेबसाइट है फॉर्म कैसे डॉट कॉम। आप लोगों को एंटर कर देना है। आप लोगों के सामने जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो रीड मोर, यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करना होगा और नेक्स्ट पेज आप लोगों के सामने ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो mahtari vandana yojana के लिए आप लोग किस प्रकार से फॉर्म भर सकते हो, अपना पंजीयन करा सकते हो, रजिस्ट्रेशन करा सकते हो, पात्रता क्या होना चाहिए, कौन-कौन इसके लिए पात्र है, अपात्र है, आयु सीमा क्या होना चाहिए, यहाँ पर दोस्तों डिटेल से जानकारी दिया गया है। दोस्तों आप लोग यहाँ पर पॉइंट वाइज पढ़ सकते हो, यहाँ क्या-क्या बताया गया है। mahtari vandana yojana क्या है, mahtari vandana yojana में पंजीयन हेतु फॉर्म आप लोग किस प्रकार से भर सकते हो, क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, कितना रुपए आप लोगों को सालाना दिया जाएगा, यहाँ पर डिटेल से जानकारी दिया गया है। दोस्तों आप लोग यहाँ पर वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हो, यहाँ पर डिटेल से जानकारी दिया गया है। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं जो आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है। अगर आप लोग mahtari vandana yojana के लिए फॉर्म भरना चाहते हो, रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, पंजीयन करना चाहते हो, तो आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो अप्लाई ऑनलाइन। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को क्लिक कर देना है और दोस्तों आप लोगों के सामने जो आवेदन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो mahtari vandana yojana में पंजीयन हेतु फॉर्म। आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो आवेदक का नाम। यहाँ पर जो भी विवाहित महिलाएं हैं जिनको इस योजना का लाभ चाहिए उन्हें यहाँ पर अपना पूरा नाम लिख देना है। नाम लिख लेने के बाद आप लोगों को यहाँ पर अपना पति का नाम लिख देना है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों जो आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है, जो भी डिटेल जानकारी आप लोगों के आधार कार्ड में है वही डिटेल जानकारी आप लोगों को यहाँ पर भरना है। उसके बाद में यहाँ पर संपर्क नंबर लिखने के लिए कहा गया है, आप लोगों को यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर लिख देना है। कॉन्टैक्ट नंबर लिख लेने के बाद आप लोगों से यहाँ पर पूछा गया है, गांव वार्ड का नाम पूछा गया है कि आप लोग कौन सा गांव में रहते हो, जिस भी गांव में आप लोग रहते हो उस गांव का यहाँ पर आप लोगों को नाम लिख देना है। गांव का नाम लिख लेने के बाद इसी के नीचे ब्लॉक तहसील का नाम लिख देना है। दोस्तों ध्यान रहे जो भी डिटेल जानकारी आप लोग यहाँ पर लिखोगे, जो आधार कार्ड में जानकारी है वही जानकारी आप लोग यहाँ पर लिखें।
उसके बाद में यहाँ पर पूछा गया है कि आप लोग कौन से जिला में रहते हो, यहाँ पर अपना जिला का नाम लिख देना है, जिस भी जिला में आप लोग रहते हो। अंतिम में दोस्तों आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं परिवार में विवाहित महिलाओं की संख्या पूछा गया है कि एक परिवार में कितने विवाहित महिलाएं हैं। जितना भी आप लोगों के परिवार में विवाहित महिलाएं हैं उनकी संख्या लिख देना है। और अंतिम में दोस्तों आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो सबमिट। सबमिट में जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों आप लोगों का पंजीयन रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। बस दोस्तों आप लोगों को इतना ही इस फॉर्म में भरना है। और दोस्तों अगर आप लोगों को इस योजना के बारे में विस्तार से जानकारी चाहिए तो आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो फॉर्म कैसे डॉट कॉम पर आकर आप लोग इस योजना के बारे में डिटेल से जानकारी प्राप्त कर सकते हो। यहाँ पर पूरी जानकारी दिया गया है, आप लोग यहाँ पर पढ़ भी सकते हो और वीडियो को पॉज करके देख भी सकते हो। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है, बहुत सारे ऐसे व्यूअर हैं जो कमेंट करके पूछते हैं क्या इसके लिए हम ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी ऑफलाइन आवेदन नहीं किया जा रहा है। जैसे ही ऑफलाइन आवेदन के लिए फॉर्म भरे जाएंगे मैं आप लोगों को डिटेल से जानकारी भी दे दूंगा और उस फॉर्म को भरकर भी दिखा दूंगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों यही फॉर्म है जो ऑफलाइन भरा जाएगा। जैसे ही ये फॉर्म ऑफलाइन भरा जाएगा मैं आप लोगों को इसके बारे में डिटेल से जानकारी दे दूंगा। तो उम्मीद है दोस्तों कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें ताकि ऐसी योजना से संबंधित जानकारी आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों अगर आप लोगों को इस योजना की जानकारी और भी लोगों तक पहुंचाना है तो अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि ऐसी योजना संबंधित जानकारी सभी लोगों तक पहुंच सके। और दोस्तों इस योजना से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं सभी सवालों का जवाब आप लोगों को दे दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।